एक गांव में कीर्ति और बालू नाम के भाई बहन रहा करते थे। उनका इस दुनिया में कोई नहीं था, इसलिए वे दोनों एक दूसरे का साथ देते हुए जी रहे थे। ऐसे में एक दिन बालू ने अपनी दीदी कीर्ति के पास आकर कहा,
दीदी, आज मंदिर में प्रसाद बांटा जा रहा था। मैं दो बार गया और हम दोनों के लिए प्रसाद लेकर आया।
ये कहकर बालू ने अपने साथ लाया हुआ प्रसाद कीर्ति को दिया। ये तुमने क्या किया बालू? अगर वहाँ खड़े सभी को ये पता चल जाता कि तूने दो बार प्रसाद लिया है तो भला क्या इज्जत रह जाती। तू वहाँ गया था ना, तो तुझे सिर्फ अपने लिए प्रसाद लेना चाहिए था, मेरे लिए लेने की क्या जरूरत थी?
दीदी, मैं देख रहा हूँ कि मेरा पेट भरने के लिए तुम कितनी मेहनत करती हो। जब तुम मेरे लिए इतनी सारी मेहनत करती हो तो क्या मुझे तुम्हारे लिए इतना भी नहीं करना चाहिए?
ठीक है बालू, अब तूने जो प्रसाद लाया है उससे एक समय का पेट तो हम भर लेंगे, पर इसके अलावा घर पर खाने के लिए कुछ भी नहीं है। कीर्ति को ये कहते कहते कुछ याद आया। हाँ भाई, तूने कहा था ना कि कुछ दिनों पहले सूर्या आंटी के घर गया था तू, और उन्होंने कहा कि कोई काम है, तूने फिर से जाकर उनसे काम के बारे में पूछा?
हाँ दीदी, गया तो था ना। हाँ, पर मैं बोलना भूल गया। वो क्या है ना, आंटी ने तुम्हें और मुझे कल से काम पर आने के लिए कहा है।
अगली सुबह कीर्ति और बालू दोनों सूर्या आंटी के घर के लिए निकले। बालू और कीर्ति को देखकर सूर्या ने मन ही मन सोचा, मैंने जैसे ही काम की बात की, ये दोनों यहाँ दौड़ कर आ गए। अब मैं इन दोनों से भले जितना भी काम करा लूं, कोई मुझे पूछेगा नहीं। इनसे अपना काम निकलवा कर मैं इन दोनों को घर से निकाल दूंगी। यूं मन ही मन सोचकर सूर्या उन दोनों बच्चों के पास गई। अरे आओ बेटा कीर्ति, कल ही मैंने तेरे भाई से कहा था और आज ही तुम दोनों यहाँ काम पर आ गए। बहुत बढ़िया, चलो दोनों भीतर जाओ और अपने अपने काम पर लग जाओ। तुम सारा सफाई का काम देख लेना और तुम्हारी दीदी रसोई का काम देख लेगी। यूं उन दोनों को काम समझाया। वे दोनों भी मन लगाकर काम करने लगे। एक दिन अपना काम खत्म कर घर पहुंचे बालू ने अपनी दीदी कीर्ति से कहा,
दीदी, हमें सूर्या आंटी के घर काम करते हुए आज पूरा एक महीना खत्म हुआ है ना। कल हम उनके घर जाकर एक महीने की तनख्वाह पूछ लेंगे ना।
नहीं बालू, अगर उनके पास पैसे होते तो भला वो अपने पैसे रोक कर क्यों रखते? ये बात तो वो भी जानते हैं ना। अगर पैसे होते तो वो खुद ही हमें पैसे दे देते। हो सकता है उन्हें भी पैसों की कुछ दिक्कत होगी। हम बिना पैसों की बात करें अपना काम करते हैं। यूं कई दिनों तक बिना मांगे वे दोनों काम कर रहे थे, पर फिर भी सूर्या के पैसे ना देने पर हताश होकर कीर्ति और बालू ने सोच लिया कि सूर्या से सामने से पैसे पूछेंगे। अगले दिन कीर्ति सूर्या के पास जाकर बोली, सूर्या आंटी जी, हम दोनों को यहाँ काम करते हुए तीन महीने हो चुके हैं। आपने अब तक हमें एक महीने के भी पैसे नहीं दिए हैं। हमें पैसों की बहुत ज़रूरत है मालकिन। यूं कीर्ति ने साफ साफ सूर्या से पूछा। क्या कहा? मैं तुम दोनों को पैसे दूं? भला किस बात के पैसे दूं? आखिर क्यों दूंगी मैं पैसे तुम्हें? मैंने तुम दोनों को काम पर आने के लिए कहा, पर मैंने ये कब कहा कि मैं पैसे दूंगी? मैंने सोचा खाने की आस में एक दो दिन तक तुम यूं ही काम करते रहोगे, पर हर दिन तुम दोनों यहाँ काम पर आने लगे तो मुझे लगा तुम्हें यहाँ काम करना अच्छा लग रहा होगा, पर मैंने सपने में भी नहीं सोचा था कि तुम दोनों पैसों की आस में काम कर रहे हो। ऐसे सूर्या के कहने पर,
मालकिन, ये बहुत गलत बात है। इतने महीनों तक हमसे काम करवाकर अब आप इस तरह अनजान बन रहे हो।
यूं गुस्से से चिल्लाकर बालू ने पूछा। बालू के इस तरह बात करने पर सूर्या को और गुस्सा आया। उसने गुस्से से दोनों को धक्का मारकर घर के बाहर कर दिया। वे दोनों सीधे जाकर भिक्षा मांग रहे एक साधु के कदमों में गिर जाते हैं। स्वामी जी ने उन्हें हाथ देखकर प्यार से उठाया। बच्चों, यहाँ जो कुछ भी हो रहा था वो सब मैंने देख लिया। पिछले कुछ दिनों से मैं तुम दोनों पर नजर रखे हूँ। बेटा कीर्ति, मैं तुम्हारे दुख और तकलीफों को समझ रहा हूँ, इसलिए मैं आज तुम दोनों की सहायता करना चाहता हूँ। तुम दोनों के पास कोई भी कीमती चीज होगी तो लोग तुमसे वो छीन लेंगे, इसीलिए मैं तुम्हारे केश को सोने के केश में बदल दूंगा। तुम्हारे एक मंत्र कहने से तुम्हारे बाल सोने में बदल जाएंगे। उनमें से जितने की तुम्हें जरूरत हो उतना काट लेना, फिर बाकी सभी बाल मामूली हो जाएंगे। जब भी तुम्हें जरूरत पड़े उतना ही काट कर तुम खुशी से अपना जीवन बिताओ। ये कहकर मंत्र बताकर स्वामी जी वहां से चले गए। बालू और कीर्ति तुरंत वहां से अपने घर पहुंचे। कीर्ति ने स्वामी जी का बताया हुआ मंत्र बोला, जिससे कीर्ति के बाल सोने में बदल गए। बालू ने जितने की जरूरत थी उतने बाल उसके बालों में से काट लिए। इस तरह स्वामी जी के दिए हुए इस वर के कारण कीर्ति और बालू की जिंदगी से गरीबी का अंत हुआ।
रानी और राजू की शादी को पूरे सात साल बीत चुके थे, पर अभी तक उनकी कोई संतान नहीं थी। गांव वाले हमेशा रानी को बांझ बांझ कहकर उसका अपमान किया करते और उनके घर में होने वाले किसी भी शुभ कार्य में रानी को न्योता नहीं देते थे। यूं एक दिन रानी ने अपने पति राजू के पास आकर कहा, सुनिए जी, अपनी शादी को पूरे सात साल बीत चुके, पर अभी तक अपनी कोई संतान नहीं हुई। गांव वाले भी अपने घर के किसी भी शुभ कार्य में मुझे न्योता नहीं देते। निसंतान होने की वजह से हमें ऐसे दूर रखते हैं जैसे हम अछूत हो। दो दिनों पहले मेरी सहेली जलजा ने मुझे कितने प्यार से अपनी गोद भराई में आने का न्योता दिया था। मैं तो नहीं जाना चाहती थी, पर मेरी सहेली ने मुझसे बार बार कहा था आने के लिए, इसीलिए मैं वहाँ चली तो गई थी, पर सबकी नजरों से बचकर चुपचाप एक कोने में बैठी रही। पर जलजा मेरा हाथ पकड़कर जबरदस्ती सबके बीच ले गई। जलजा के घर वालों ने तो कुछ नहीं कहा, पर गांव वालों ने कहा कि ऐसे बांझ के साथ घूमती फिरती हो, कल के दिन तुम्हारे बच्चों के साथ कुछ अनर्थ हो गया तो कौन जिम्मेदार होगा। उनकी इस बात से मुझे बहुत दुख हुआ है। मुझसे वहां रहा नहीं गया, मैं वापस आ गई। निसंतान होना मेरे लिए श्राप बनता जा रहा है।
रानी, हम तो साधारण मनुष्य है, भला हमारे हाथ में क्या है? किसको कब क्या देना है ऊपर वाला ही जानता है। इस दर्द का सारा भार ऊपर वाले पर छोड़ने के अलावा हम और कर भी क्या सकते हैं।
यूं ही कुछ दिन बीते। रानी को पता चला कि वो माँ बनने वाली है। सुनिए जी, आज ही मैं डॉक्टर के पास गई थी। उन्होंने मेरी जांच की और बताया कि मैं माँ बनने वाली हूँ। आज मैं बहुत खुश हूँ। अब हमारा भी सबकी तरह एक बच्चा होगा और हमें जरूर बेटा ही होगा। रानी ने खुश होकर बताया।
रानी, तुमने बहुत अच्छी खबर सुनाई है और हाँ, हमारा जरूर बेटा ही होगा, हमारे वंश को आगे बढ़ाने वाला हमारा वारिस।
राजू ने भी अपनी खुशी जताई। रानी और राजू ने एक सुंदर सी बेटी को जन्म दिया। उन्होंने उसका नाम कीर्ति रखा। कुछ सालों तक उन दोनों ने उसका बहुत अच्छे से ध्यान रखा, पर रानी मन ही मन सोच रही थी, हमारे नाम भले ही रानी और राजू हो, पर ना मेरी जिंदगी रानी जैसी ऐशो आराम में है और ना ही राजा का सिंहासन। सालों के इंतजार के बाद हमें संतान हुई भी तो वो बेटी हुई। इस कीर्ति के बदले में अगर कोई बेटा ही होता तो कितना अच्छा होता। कुछ महीनों बाद वो फिर से गर्भवती हुई और इस बार उसे एक बेटा पैदा हुआ। उन्होंने उसका नाम बालू रखा।
बालू के जन्म के बाद रानी और कीर्ति ने कीर्ति की ओर ध्यान देना कम किया था। कुछ साल बीते और बालू कीर्ति बड़े हो गए। समय के साथ साथ रानी और राजू का प्यार कीर्ति के लिए पूरी तरह से कम हो गया था और बालू को वंश का उद्धार करने वाला जानकर उसी पर अपना सारा प्यार लुटाने लगे। कीर्ति से घर के सारे काम करवाते थे। एक दिन कीर्ति ने आकर अपनी माँ से कहा, माँ, चाहे बालू हो या मैं, हम दोनों आपके ही संतान है ना? तो हम दोनों के लिए आपका प्यार भी समान होना चाहिए ना? पर बालू को जहाँ इतना प्यार देती हो, वही मुझे अछूत की तरह दूर रखती हो। क्यों माँ? इस पर रानी ने कहा, वो हमारा वंश उद्धार है, हमारा प्यार पाना तो उसका हक है, पर तुम इस घर की मेहमान हो। कल जब शादी होगी तो तुम किसी और घर की हो जाओगी। आजीवन साथ रहने वाला बालू ही है ना? यूँ उससे सख्ती से कहा। जब कीर्ति बर्तन धो रही थी तो माँ बालू को अपने हाथ से खाना खिला रही थी। इतने में रामू नाम का एक वृद्ध आदमी वहाँ पर आया।
भाभी जी, राजू का एक्सीडेंट हो गया है, वो इस समय अस्पताल में है, आप जल्दी से जाकर उससे मिल लीजिए।
रामू ने जैसे ही ये कहा, बिना कुछ सोचे तुरंत अपने पापा को देखने के लिए अस्पताल जाने निकले। गहरी चोटों के साथ अस्पताल के बेड पे पड़े अपने पापा को देखकर दोनों ज़ोर ज़ोर से रोने लगे। उस दिन से जितने भी दिनों तक राजू का वहाँ पर इलाज चलता रहा, कीर्ति और बालू ने पिता के साथ रहकर उनकी हर तरह से सेवा की। कुछ दिनों के इलाज के बाद राजू ठीक होकर घर लौटा। घर वापस लौटे राजू ने बच्चों से कहा,
बेटा कीर्ति, तुम्हें हमें माफ करना होगा। हम हमेशा यही सोचते थे कि बेटों से बढ़कर बेटियां नहीं होती, बेटियां हमेशा माँ बाप के लिए बोझ होती है। सोचते थे कि बेटा ही वंशोद्धार होता है, इसलिए हमने तुम्हें कभी ज्यादा प्यार ही नहीं किया। पर पिछले कुछ दिनों में जब मैं अस्पताल में था, तब तुम दोनों ने मेरी जैसी देखभाल की, उससे मैं बहुत प्रभावित हूँ। बेटा हो या बेटी, एक समान होनी चाहिए, भले ही तुम मुझसे बहुत छोटी हो। आज के बाद मेरे लिए तुम दोनों एक समान हो, ना कोई ज्यादा ना कोई कम।
ये कहते हुए पिता ने अपनी बेटी को गले से लगाया।